तो मैं मोहन कौशिक आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ आज की न्यूज के अंदर, जिसके अंदर आज हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत सारी चीजें। तो पहले थोड़ा सा दो सेकंड का डिस्कशन कर लेते हैं कि आज क्या-क्या डिस्कस होने वाला है क्लास के अंदर। बच्चा सबसे पहले तो आज हम एक एडिटोरियल से रिलेटेड वोकैब को डिस्कस करेंगे। एग्जाम में BankExam को फोकस करते हुए सारा मटीरियल हम ध्यान में देकर आगे बढ़ रहे हैं। ये बेसिकली BankExam से रेलेवेंट होगा, पहली चीज तो ये है। अब BankExam से रेलेवेंट होगा तो सबसे पहले आपको पता है कि हम हर बार शुरुआत में रीडिंग को तो फोकस करते ही हैं, रीडिंग के साथ साथ वोकैबुलरी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, लेकिन आज हम ग्रामर को थोड़ा सा कम वेटेज दे करके ग्रामर की जगह पर फ्रेज रिप्लेसमेंट या वर्ड रिप्लेसमेंट जैसे वर्ड्स को पढ़ेंगे। फ्रेज रिप्लेसमेंट एक ऐसा टॉपिक है जिसे आप अगर नेट पे ढूंढेंगे या यूट्यूब पे ढूंढेंगे तो उससे रिलेटेड बहुत कम ही क्वेश्चन दिखाई देंगे, लेकिन एग्जाम में इससे रिलेटेड हर बार कोई ना कोई सेक्शन आपको दिखाई देगा ही देगा। तो फ्रेज रिप्लेसमेंट एक टॉपिक आज हम डिस्कस करने वाले हैं। इसी के साथ प्रीवियस कुछ जो एक मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन में स्पेलिंग टेस्ट का टॉपिक आता है, मेमोरी बेस की बात कर रहा हूं क्योंकि वैसे तो आप जानते होंगे कि एग्जाम हमें पता नहीं चलता है, बट मेमोरी बेस के आधार पर जो हमारा स्पेलिंग टेस्ट का सेक्शन आएगा हम उस स्पेलिंग टेस्ट को भी डिस्कस करेंगे। स्पेलिंग टेस्ट आपके BankExam को फोकस करते हुए होगा, ये बात याद रखिएगा। ये दोनों टॉपिक स्पेशली BankExam के क्वेश्चंस होंगे, चाहे वो मेमोरी बेस हो चाहे कोई भी क्वेश्चन हो, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं समय को बिना बर्बाद करते हुए। लेटेस्ट में आप सभी जानते हैं कि पिछले एक लंबे अरसे से, लगभग काफी टाइम हो चुका है, रूस और यूक्रेन की लड़ाई पर। अब इसमें बार-बार इंडिया के स्टैंड को लेकर अक्सर एडिटोरियल्स में लिखा जाता है। अब एडिटोरियल्स में यदि लिखा जाता है तो सिंपल सा पॉइंट है कि उस पर अगर हाथ क्वेश्चन आता है तो पहला पॉइंट क्या है, आपको उससे रिलेटेड उसकी बैकग्राउंड स्टोरी पता होनी चाहिए कि क्यों लड़ाई हो रही है। दूसरी चीज उसकी सिटीज, आ, इसकी कैपिटल्स का पता होना चाहिए कि रूस की कैपिटल क्या है और आपके यूक्रेन की कैपिटल क्या है, क्योंकि उन्हीं से रेलेवेंट क्वेश्चन या स्टेटमेंट्स को जनरेट किया जाता है। सबसे पहला वर्ड आता है इन्वेजन। सबसे पहला वर्ड है इन्वेजन। इन्वेजन में आई ओ एन लगा हुआ है तो ये नाउन है। जैसा कि आप जानते हैं इन्वेजन का अर्थ होता है आक्रमण कर देना, अटैक कर देना किसी भी देश पर कंट्रोल पाने के लिए। जैसे the action of entering another country with an army in order to take control of it. अक्सर ये प्रॉब्लम्स या इश्यूज देखने को मिलते हैं। कब देखने को मिलते हैं? जब चीन ने भारत पर अटैक किया था, ये पहला पॉइंट था। जब भारत पर पाकिस्तान ने, अ, अटैक किया था आजादी के बाद, जैसे ही आजादी मिली तुरंत अमेरिका की सहायता से हथियार पा करके अटैक किया। तो ऐसे काफी सारे अटैक या तैयारी करना, किसी दूसरे देश में घुसना इन्वेजन कहलाता है। अगला वर्ड है हमारे पास प्रैग्मेटिक। प्रैग्मेटिक एक एडजेक्टिव है बच्चा। प्रैग्मेटिक एक एडजेक्टिव है, प्रैक्टिकल चीजों से विपरीत होता है, व्यवहारिक होता है, सिद्धांतवादी कह सकते हैं, ठीक है। जैसे dealing with problem in a practical way, practical way में हर चीज को, व्यवहार को, हर चीज को देखकर चलने को प्रैग्मेटिक कहते हैं। तो क्या है, एडजेक्टिव में dealing with problems in a practical way rather than following principle. अब असल में परिस्थिति क्या डिमांड कर रही है उस चीज को सोचकर जवाब देना, उस चीज को सोचकर एक्शन करना प्रैग्मेटिक कहलाता है, याद रखिएगा। अब कई लोग क्या होते हैं, प्रैक्टिकल बिहेवियर को ध्यान ना रख के लोग प्रिंसिपल्स पर ध्यान देते हैं, सिद्धांतों पर ध्यान देते हैं। समाज की, सोसाइटी की डिमांड अगर प्रिंसिपल ना होकर के प्रैक्टिकल सिचुएशन है तो उसी पे डिसीजन लेना अनिवार्य है। अगला वर्ड है एग्जिस्टेंशियल। तो बच्चा ये वर्ड एग्जिस्ट से बना है और एग्जिस्ट के साथ इसेंशियल यूज वर्ड कर दिया गया, एंशियल वर्ड यूज कर दिया गया। तो एग्जिस्टेंशियल वर्ड का मतलब होता है क्या, किसी चीज का अस्तित्व में होना, किसी चीज की प्रेजेंस का होना। ये एक एडजेक्टिव है, ये रिलेट करता है किसी भी चीज के एग्जिस्टेंस को लेकर, एग्जिस्टेंस को लेकर रिलेट करता है। इससे रिलेटेड काफी सारे वर्ड आपने सुने होंगे। एक्सटेंट वर्ड भी इसी से रिलेटेड है कि जो आज भी है, नॉन में है और चल रहा है। ये एक बहुत अच्छा वर्ड है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अपने पास नेक्स्ट पॉइंट है सॉवरेनिटी। सॉवरेनिटी हमारे देश के संविधान को लिखते हुए प्रस्तावना में लिखा जाता है कि भारत की सॉवरेनिटी की रिस्पेक्ट करनी चाहिए जो भी देश के नागरिक हैं, जाहिर सी बात है। और जो जो भारत के दोष है, वो देश हैं, दोस्त हैं, वे भी सॉवरेनिटी की एक तरीके से एक्सेप्टेंस करेंगे, उसको मानेंगे। तो पहला वर्ड है sovereignty, the power that country has to control its government. एक ऐसी शक्ति या एक ऐसा तरीका, एक ऐसी क्षमता जिसमें सभी देशों के पास में या देशों के पास में क्षमता है, ताकत है। किस चीज की ताकत है? अपने देश के राज्यों को चलाने के लिए, अपने देश की सरकार चलाने के लिए। तो सॉवरेनिटी का मतलब होता है संप्रभुता। संप्रभुता यानी कि खुद के पास ऐसी शक्ति होना जिससे देश का शासन चलाया जा सकता है, शासन चलाया जा सकता है। सपोज कीजिए एक ऐसा देश जो शासन चला रहा है लेकिन उसके अंदर इतनी पावर नहीं है अपनी ऑनेस्टी को या अपने तरीके से, एक तरीके से अपने आप को प्रेजेंट करने की। तो ऐसी परिस्थिति में जब पावर नहीं है तो याद रखना सॉवरेनिटी नहीं कंसीडर होगा, सॉवरेन कंट्री कंसीडर नहीं होगा। आगे बात करते हैं real politic. Real politic word है, ये एक संज्ञा है दोस्तों। रियल पॉलिटिक का मतलब होता है, अगर आप इसे नॉर्मल कहें तो इसे रियल पॉलिटिक्स भी पढ़ सकते हैं, रियल पॉलिटिक्स पढ़ सकते हैं। रियल पॉलिटिक का मतलब होता है ऐसी राजनीति जो व्यवहारिक राजनीति है, अ सिस्टम ऑफ पॉलिटिक्स और प्रिंसिपल, ये सिद्धांत है based on practical rather than moral ideology consideration. अब अगर बात करते हैं कि अस्तित्व में फिर से वही चीज आ गई कि प्रैक्टिकल सिचुएशन की डिमांड क्या है, प्रैक्टिकल सिचुएशन की डिमांड क्या है। महात्मा गांधी जी की बात करें तो वैसे तो उन्होंने देश के लिए बहुत कुछ किया है दोस्तों, लेकिन उनके लिए आज जब हम कंसीडर करते हैं तो वे सिद्धांतों पर ज्यादा फोकस करते थे। उनका हमेशा एक मोटिव होता था सिद्धांत, वो प्रैक्टिकल परिस्थिति को देखकर नहीं चलते थे, प्रैक्टिकल परिस्थिति को देखकर नहीं चलते थे, व्यवहारिकता को नहीं देखते। उनका मानना था सिद्धांत ये कहते हैं, सिद्धांत ये कहते हैं, तो इसमें समस्या क्या आती है? उसमें सिर्फ एक समस्या जनरेट होती है, और वो समस्या क्या है दोस्तों? समस्या ये है कि लोग जब आपकी व्यवहारिकता को अच्छे से परख लेते हैं, जैसे पाकिस्तान ने भारत में महात्मा गांधी की व्यवहारिकता को बहुत अच्छे से परख लिया था, तो उसके बाद में क्या समस्या आने लग गई थी? समस्या आने लग गई थी कि, कि महात्मा गांधी की बातों का या उनकी एक तरीके से सिद्धांतों का फायदा उठाने लग गए थे लोग। तो रियल पॉलिटिक्स होता है सिद्धांतों पर बेस्ड होना। कंसेंसस होता है जनता की ओपिनियन, राय होना कंसेंसस कहलाता है। कंसेंसस कहते हैं जनता की राय, जनता की राय को कंसेंसस कहा जाता है, जिसमें समाज के सभी वर्ग, जितने भी वर्ग हैं, वे बेसिकली क्या हैं, वे किसी भी चीज को लेकर एग्री करते हैं कि यस ये सही होना चाहिए। अब जैसे कल परसों की न्यूज है, कल की न्यूज है परसों रात की, कि अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ को दो लोगों ने या तीन लोगों ने जय श्री राम के नारे लगाकर गोली मार दी, जय श्री राम के नारे लगाकर गोली मार दी। अब इसमें आधी से ज्यादा जनता जो उस क्षेत्र में रहने वाली थी जहां पर अतीक अहमद की गुंडागर्दी या एक तरीके से डॉन वाले हरकतें चलती थी, बदमाशी चलती थी, ऐसी परिस्थिति को उन्होंने क्या किया, स्वीकार किया। क्या स्वीकार किया कि अच्छा हुआ, पब्लिक का जनमत क्या था, पब्लिक की ओपिनियन थी कि बढ़िया हुआ, काम हो गया, बढ़िया हो गया, काम हो गया। तो जनता किसी गुंडे के मरने पे दुखी ना होकर के खुश होती है। तो ये इस तरीके की सबकी सेम ओपिनियन को कंसेंसस कहा जाता है। अगला वर्ड है वोकल। वोकल में जहां भी वोकल यानी वोकैबुलरी वर्ड सुना है, ये शब्दार्थ या ध्वनि से रिलेटेड होता है, शब्दार्थ या ध्वनि से रिलेटेड होता है। अब इसके अंदर यदि आप किसी को कहते हैं स्वर्ण में दो ही वर्ड आते हैं, याद रखना, एक वर्ड आता है दोस्तों ओरल और एक आता है वर्बल। वैसे लोक वोकल फॉर लोकल का मतलब भी एक सुना था, वोकल फॉर लोकल भी चला था, जिसके अंदर क्या था, लोकल को व्यापार मिलना था ज्यादा से ज्यादा, लेकिन उस फ्रेज का meaning अलग हो जाता है। यहां वोकल होता है किसी चीज को बोल कर समझाने का प्रयास करना, अब इसे ओरल कहा जा सकता है, ओरल कहा जा सकता है। आप सभी को यहां पर एक आर्टिकल दिख रहा होगा, इस आर्टिकल में इस पेज को एक बार जरा सा पढ़िएगा। मैं इसके शुरुआत अगले थर्टी सेकंड से ज्यादा हो जाएगा, वन मिनट में हम इसकी स्टार्टिंग करते हैं। मैं इसका एनालिसिस दूंगा, एक बार इसे पढ़िएगा।
चलिए, पढ़ लिया होगा थोड़ा बहुत। सबसे पहले इस कंसेप्ट का एक बैकग्राउंड समझिए, इस कंसेप्ट का एक बैकग्राउंड समझिए। बैकग्राउंड इन द सेंस कहने का मतलब सबसे पहला पॉइंट ये है कि यहाँ पर सबसे पहला मुद्दा शुरू हुआ किसका भाई, यहाँ पर लड़ाई स्टार्ट हुई रशिया की, लड़ाई स्टार्ट हुई रशिया की यूक्रेन के साथ में। चलो जी, यूक्रेन के साथ में लड़ाई स्टार्ट हुई। यूक्रेन को नाटो में एडजस्ट करने के लिए, यानी कि अलग-अलग सभी जो ई जो यूरोपियन कंट्रीज का समूह है उसमें जोड़ने के लिए यहाँ पर अमेरिका ने क्या किया, प्रवोक किया। प्रवोक किया, जबकि वो अच्छे से जानता था कि इन दोनों का टेरिटरी इशू है भाई, इन दोनों का आपस में टेरिटरी इशू है। जबकि ऐसे जो कोई भी समुदाय या संगठन के अंदर जब जोड़ना होता है तो एक कंडीशन होती है कि यदि आपस में किसी भी देश का टेरिटोरियल मुद्दा चल रहा है और उससे रिलेटेड पहले काफी सारी कंप्लेन है, तो उसमें इस देश को उस ग्रुप का हिस्सा नहीं बनाना चाहिए। लेकिन अब यूके को अमेरिका के द्वारा, यूएसए के द्वारा क्या किया जा रहा था, प्रवोक किया जा रहा था। यूएसए ने यूएन यूक्रेन को क्या किया, प्रवोक किया, उकसाया। यूक्रेन एग्री हो गया। एग्री होने के बाद बार-बार रशिया कह रहा था कि मत जुड़ो, मत जुड़ो, क्योंकि रशिया जो था यहाँ पर डेमोक्रेसी और कम्युनिस्ट पार्टी के साथ साथ कोल्ड वॉर के बर्न्ट को भी हील करना चाहते हैं दोनों दो देश, अपने आप को ज्यादा स्ट्रॉन्गर दिखाने के लिए ये बाकी देशों पर अपना दबाव बनाकर रखना चाहते हैं। ऐसी परिस्थिति में लड़ाई स्टार्ट हो गई। लड़ाई स्टार्ट हुई तो यूएसए और यूरोपियन कंट्रीज जितने भी हैं ये यूनाइट इसको यूक्रेन को वेपन्स प्रोवाइड कर रहे हैं ताकि वो ज्यादा से ज्यादा लड़ाई लड़ सके। अब प्रॉब्लम यहाँ पर यह आती है, प्रॉब्लम ये आती है क्योंकि ये लड़ाई जो है लगभग आपके इंडिया के आसपास के सेक्शन में, जिसे आप कहते हैं कि एक तरीके से इस कॉन्टिनेंट सेक्शन में, इस कॉन्टिनेंट के अंदर लड़ाई जो हो रही है, इसमें माना जाता है कि इस लड़ाई को जो शांत करवाया जा सकता है उसमें केवल और केवल मेजर रोल इंडिया प्ले कर सकता है। रशिया के क्योंकि इंडिया के साथ काफी अच्छे संबंध है, इवन काफी सारे बैन लगाने के प्रेशर के बाद भी इंडिया ने जो है रशिया से ट्रेड को बंद नहीं किया।
ट्रेड को बंद नहीं किया। इंक्लूड इस सिचुएशन में इंडिया और स्ट्रॉन्गर निकल कर आया और इंडिया ने काफी ज्यादा सपोर्ट किया रशिया का। यूक्रेन जो था बार बार इंडिया को अलग अलग विश्व के मंच पर बेइज्जत करने की कोशिश कर रहा था, हालाँकि इंडिया को कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन यूक्रेन क्या कर रहा था, लॉन्गर ड्यूरेशन से बार बार इंडिया को क्या कर रहा था, अपोज कर रहा था। अब जब काफी समय हो गया और इंडिया जो था यहाँ पर बिल्कुल शांत था, बिल्कुल शांत था। देखिए यहाँ पे हेडिंग क्या बनाई है, इंडिया की एक हेडिंग यहाँ पर बनी थी जो इन्होंने मेन हेडिंग दी है, मेन हेडिंग दी है कि इंडिया न्यूट्रल है, पैसिव नहीं है। पैसिव होता है कि मुद्दे में हो ही ना शामिल, यानी कि आपत्ति है, झगड़ा है और इंडिया है ही नहीं यहाँ पे, ऐसा नहीं है भाई। इंडिया मुद्दे में है लेकिन पैसिव नहीं है, शांत नहीं है, गायब नहीं है, वो क्या है, न्यूट्रल है। इंडिया को बार बार चाहते हैं कि इंडिया उस मुद्दों में हिस्सा बने और इन दोनों में पीस ट्रीटी कराए, और इंडिया यहाँ पर शांति व्यवस्था बनाना चाहता है। अब ऐसे में इंडिया शांति व्यवस्था चाहता है, लेकिन इंडिया किसी के इंटरनल मुद्दों में जबरदस्ती अड़चन भी नहीं डालना चाहता है। ऐसी परिस्थिति पर यहाँ पर अब जो है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यूएसए के फॉरेन जो मिनिस्टर हैं, यूएसए के फॉरेन मिनिस्टर जो हैं, जिनका नाम यहाँ पर एमिने ही बोल देते हैं, काफी डिफरेंट नाम है, मैं बोल नहीं पाऊँगा, ठीक है। तो यूक्रेन के डेप्यूटी फॉरेन मिनिस्टर हैं एनिमे एमिने, जो इंडिया आए थे। पहली बार ऐसा देखने में आया है, पहली बार ऐसा देखने में आया। देखिए the the first such first time ऐसा हुआ है कि कोई senior government official East European country का इन्वेजन, यानी युद्ध के बाद में, युद्ध के बाद में रशिया के साथ जब युद्ध हो रहा है तो पहली बार ऐसा हुआ है कि यूक्रेन से या ईस्ट यूरोपियन कंट्री से कोई भी देश भारत आया है, कोई भी देश का डेलीगेट, मंत्री या सीनियर ऑफिसर भारत आया है। अब यहाँ पर डेमोन्स्ट्रेट कीव डिजायर, यहाँ पर उन्होंने दर्शाई है कीव, कीव यानी राजधानी यूक्रेन की desire to build tighter ties with New Delhi and seek its help, और उसकी मदद चाहता है, रिजॉल्व करना है इस झगड़े को, मुद्दे को। अब यहाँ पर कीव यानी यूक्रेन की तरफ से जो भी बात कही जाती है उसे कीव के नाम से बोला जाएगा। कीव की डिमांड क्या है? कीव के मंत्री की डिमांड यह है दिल्ली से काफी और मजबूत संबंध बनाए जाएँ ताकि दिल्ली यानी इंडिया मदद करे। किसकी मदद करे? यूक्रेन की मदद करे रशिया से इन दोनों के पैचअप को बनवाने में, युद्ध को समाप्त कराने में।
अर्लियर, अब अर्लियर जैसे ही वर्ड आता है आपके सामने, दिमाग में एक छवि क्रिएट कर लीजिएगा कि यहाँ पर ये कीवर्ड सुना रहा हूँ, कीवर्ड समझा रहा हूँ। यहाँ पर तो ये किसी भी आर्टिकल का, जब भी आपके सामने कभी भी कोई रीडिंग पोर्शन आता है, फर्स्ट सेंटेंस जो होता है वो सिचुएशन को इंट्रोड्यूस करता है। फर्स्ट सेंटेंस किसी भी रीडिंग पार्ट का इंट्रोडक्शन होता है बच्चा। अब इंट्रोडक्शन हमें मिल गया कि भाई यहाँ पर मदद चाहते हैं यू, आपके यूक्रेन के जो मंत्री हैं या यूक्रेन है। अब यहाँ पर अर्लियर की बात हो रही है, जैसे ही यहाँ पे अर्लियर आया, अर्लियर का मतलब इस मुद्दे से पहले की बात है। तो अब ऐसे में इंडिया और यूक्रेन के रिलेशंस दर्शाने की कोशिश की जाएगी कि सच्चाई में भारत और यूक्रेन के रिलेशंस कैसे हैं। अब ध्यान दीजिए, Ukraine had publicly expressed its displeasure. Had यानी पास्ट टेंस की बात हो रही है भाई, अर्लियर यानी पहले यूक्रेन ने अपनी नाराजगी दिखाई थी इंडिया की पोजीशन को लेकर जो कि वॉर में थी। अब वॉर में तो एक ही पोजीशन थी, इंडिया बोल ही नहीं रहा था। August last year foreign minister Dmytro Kuleba, ये फॉरेन मिनिस्टर है दिमित्रो कुलेबा जो यूक्रेन के हैं, इन्होंने भारत पर शब्दों का अटैक किया था। शब्दों का अटैक किस बात पर? क्योंकि इंडिया जो था एनर्जी परचेज कर रहा था रशिया से। अब ये बात उन्होंने कही अपने शब्दों के जरिए कि आप जो ले रहे हैं ना वो सच्चाई में एनर्जी रिसोर्स नहीं है, आप जो ले रहे हैं ये सच्चाई में कीव में मरने वाले लोगों का खून है, यानी कि यूक्रेनियन लोगों की लाश पर आप सौदा कर रहे हैं, आप उनकी जान का सौदा कर रहे हैं, ऐसा उन्होंने बोला। एंड that Kyiv expected, और उस समय में भी पास्ट टेंस की बात हो रही है, अभी सेंटेंस खत्म नहीं हुआ है। Kyiv expected more practical support from New Delhi. अब नई दिल्ली से कीव जो था यानी यूक्रेन की सरकार जो थी वो ज्यादा से ज्यादा क्या चाहती थी, सपोर्ट मिले, सपोर्ट मिले, इसीलिए वो बार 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 इंडिया को प्रेशराइज कर रहे थे। बट, बट यानी लेकिन इंडिया जो था शांत था, इंडिया ने कोई जवाब दिया ही नहीं। अब स्टेटमेंट फिनिश नहीं हुई, उसी स्टेटमेंट का अगेंस्ट बोला जा रहा है। बट ये जो पर्सन का नाम है जो हमने पढ़ा, एमिने, एमिने ज़प्रोवा, साउंडेड मोर प्रैग्मेटिक। लेकिन जब अब बात आती है पुरानी बात में तो उन्होंने बुराई करी, लेकिन अब ये जो बात करना चाहते हैं, अब ये प्रैक्टिकल थिंग्स पर बात करना चाहती हैं। व्हेन she said, जब वो कहती हैं कि हमें नहीं करना है, हम युक, यानी कि she said Ukraine did not want to instruct India, कहता है कि हमें कोई मतलब नहीं तुम किससे व्यापार कर रहे हो किससे नहीं कर रहे हो, कि इंडिया एनर्जी रिसोर्सेज किससे ले रहा है और इकोनॉमिक टाइज किस किस कंट्री के साथ है, उन्हें इससे कोई संबंध प्रॉब्लम नहीं है। बट, बट यानी लेकिन, Her nation was fighting an existential battle, यानी कि उसका जो देश है अस्तित्व में बने रहने के लिए युद्ध कर रहा है, अस्तित्व में बने रहने के लिए युद्ध कर रहा है। किससे युद्ध कर रहा है? रशिया से लड़ाई लड़ रहा है। अब पॉइंट आगे बढ़ता है। अभी तक हमने केवल तीन पॉइंट पढ़े। पहला, यूक्रेन की एक तरीके से सीनियर फॉरेन मिनिस्टर आई। दूसरा, यूनियन जो मिनिस्टर आई उनकी डिमांड क्या है? डिमांड बहुत सिंपल है भाई कि भारत जो है आपस में कॉम्बिनेशन कराए, इनका झगड़े को, विवाद को समाप्त कराए। स्किमिंग में यही पता चलता है। तीसरा पॉइंट जब आप पढ़ेंगे तो तीसरे पॉइंट में यहाँ पे यह पता चलता है बच्चा, तीसरे पॉइंट में यह पता चलता है कि अतीत में इन्होंने उल्टे सीधे शब्द बोले हैं, लेकिन जियोपॉलिटिक्स को ध्यान में रखते हुए ऐसे शब्दों का कोई महत्व नहीं होता है। प्रैक्टिकली यानी कहते हैं ना, आप क्या बोलते हो उससे फर्क नहीं पड़ता है, आप करते क्या हो इससे फर्क पड़ता है। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए इंडिया उस पर कोई स्टैंड नहीं लिया, कोई जवाब नहीं दिया। अब इंडिया के पास में वो आकर कहते हैं कि हमें मतलब नहीं है तुम किससे व्यापार कर रहे हो, लेकिन किसी भी तरीके से जो यूक्रेन है अपने एग्जिस्टेंस की लड़ाई लड़ रहा है, उस लड़ाई में सहायता की जाए, एक तरीके से मदद मांगी जा रही है। The war has left India in a difficult situation. अब जो ये वॉर चल रही है ये एक डिफिकल्ट सिचुएशन में है। रफी, रशिया जो है इंडिया के उस समय से साथ दे रहा है जिस समय से किसी भी देश ने आजू-बाजू भटकने की कोशिश नहीं की। जब पाकिस्तान, चीन या बाकी देश अनावश्यक इंडिया को दबाने की कोशिश कर रहे थे, उस हर परिस्थिति में रशिया ने इंडिया का स्ट्रांगली साथ दिया है। और यही एक रीजन है कि इंडिया किसी भी परिस्थिति में रशिया के अगेंस्ट जाना ही नहीं चाहता है। क्यों? क्योंकि पुराने समय में जिसने बुरे समय में मदद करी इंडिया की, आज उसे कैसे भुलाया जा सकता है, जबकि ये यूक्रेन ही है, ये यूक्रेन ही है जिसने भारत पर स्ट्रॉन्ग सैंक्शंस लगाने की बात करी थी जब भारत में पहली बार परमाणु बम की तैयारी करके उसे प्रिपेयर किया गया था, प्रिपेयर किया गया था। विच हैड इंडिया, आप ध्यान दीजिए, which India has deep defence ties with, there is no easy immediate alternative here. अब कहता है कि इंडिया के जो रशिया के साथ डिफेंस के टाइज हैं, यानी कि रक्षा मंत्रालय के आपस के जो स्ट्रॉन्ग बाउंडिंग्स हैं, स्ट्रॉन्ग रिलेशंस हैं, इनको आप नकार नहीं सकते। क्योंकि पाकिस्तान, अगर बाकी बात की जाए, सपोज करो इंडिया चलो बिगाड़ भी लेता है, एक बात मानते हैं चलो इंडिया ने बिगाड़ ली, लेकिन बिगाड़ने के बाद दिमाग लगाने लायक बात है कि अमेरिका जो मनमानी करता है, भारत को अच्छे हथियार देने के लिए अननेसेसरी रेट लगाता है, फ्रांस जो अलग से अननेसेसरी कॉस्ट बढ़ाकर इंडिया को देता है, जबकि रशिया अपने वेपन्स के साथ साथ टेक्नोलॉजी भी देता है कि तुम अपने देश में बनाओ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। जब ऐसी परिस्थिति तो इंडिया के स्ट्रॉन्गर रिलेशंस आगे हैं। And Russia's aggression is naked violation, कहता है कि रशिया के साथ तुम्हारे संबंध बहुत अच्छे हैं और रशिया हमारे ऊपर अनावश्यक क्या कर रहा है, वायलेशन कर रहा है, हिंसा कर रहा है। और यूक्रेन की संप्रभुता को, यानी कि यूक्रेन की सरकार का, यूक्रेन के संविधान का विरोध कर रहा है और टेरिटोरियल इंटीग्रिटी और इंटरनेशनल लॉज को तोड़े जा रहा है। अब यूक्रेन कहता है कि मेरे साथ ऐसा अत्याचार हो रहा है और आप अच्छे रिलेशन बना रहे हो। The war has also made India's ties with its international या western partners complicated in transatlantic power led by United States and have launched an economic war against Russia, from which India has most of the global South have stayed away. What India has done to try and navigate this maze of geopolitics through. अब यहाँ पे दो बातें आती हैं, दो बातें आती हैं। पहली बात ये आती है कि एक तरफ वो कहता है कि रशिया हमारे देश की संप्रभुता को स्वीकार ही नहीं कर रहा है, दूसरी तरफ कहता है कि इन, दूसरी तरफ ये पैराग्राफ कह रहा है कि इंडिया के रशिया के साथ अच्छे संबंध होने की वजह से, और इंडिया के वेस्टर्न पार्टनर्स भी बहुत सारे हैं, ऐसा तो नहीं है कि केवल एक रशिया ही है, रशिया के अलावा फ्रांस से अच्छे रिलेशन है, जर्मनी से अच्छे रिलेशन है, और भी बहुत सारे देश हैं जिनसे अच्छे सारे रिलेशन है। ऐसे में कॉम्प्लिकेशंस बढ़ते जा रहे हैं, आपस में जो रिलेशन है उनमें कहीं ना कहीं दरार आ रही है, दरार आ रही है। और यूएस और अलग-अलग देश जो ऑलरेडी रशिया से इकोनॉमिक वार कर रहे हैं, इकोनॉमिक वॉर कर रहे हैं, उसमें इंडिया भी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इंडल्ज हो रहा है, क्योंकि इंडिया पे इंपैक्ट पड़ेगा। अब ऐसे में जितने भी देश हैं रशिया से तो दूर हो रहे हैं, लेकिन धीरे-धीरे मार्केट के अंदर ऐसा माना जा रहा है कि जो रशिया के अगेंस्ट यूक्रेन को सपोर्ट कर रहे हैं वो इंडिया से भी दूरी बना सकते हैं। और इंडिया वैसे बहुत अच्छे कोशिश कर रहा है कि दोनों तरफ नेविगेट कर रहा है, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता कि न्यूट्रल है, वो उससे भी व्यापार कर रहा है, उससे जो व्यापार करने आ रहा है उससे भी कर रहा है, लेकिन जियोपॉलिटिक्स पर इसका बहुत ज्यादा असर पड़ रहा है, रियल पॉलिटिक्स में इसका बहुत ज्यादा असर पड़ रहा है। अब एक सवाल आता है कि अगर यूएसए और इन्हीं यूरोपियन कंट्रीज की बात मानकर, इन्हीं यूरोपियन कंट्रीज की बात मानकर अगर अनावश्यक तरीके से रशिया से बिगाड़ ली जाए, चलो मान गए, अब इंडिया जिस जिससे पावर या एनर्जी रिसोर्स खरीदता है, अमेरिका अननेसेसरी उस पर प्रेशर करके उसे रोक देता है। अब सोचने वाली बात, अगर रशिया से भी बिगाड़ लेगा और अमेरिका या यूएई जैसे देश इंडिया को प्रेशराइज करेंगे कि नहीं तुम हमारे अनुसार चलोगे पेट्रोल ईंधन के प्राइसेस के नाम पर, तब तो भारत को बहुत ज्यादा दिक्कत हो जाएगी। और इन सभी चीजों का डायरेक्ट और इनडायरेक्ट क्या होता है रिलेशन, यानी कि इनके इन्फ्लेशन पर फर्क पड़ता है, यानी कि तेल महँगा होगा तो फिर महँगाई हो जाएगी। तो भारत को हर चीज को मेंटेन करके चलना बहुत ज्यादा जरूरी है।
It has refuse to condemn, यानी कि मना किया गया कंडम करने का, यानी निंदा करने की रशिया से, यानी भारत को मना किया गया, ठीक है। Maintain defence and trade ties as well as expressed its uneasiness with the war and called for respecting the territorial integrity of all nation. अब डिमांड ये की जा रही है कि एक तरीके से आप उनकी निंदा करो, उन्हें रोको और किसी भी तरीके से ट्रेड टाइज को रोको। अभी क्योंकि रशिया के संबंध लगभग सभी देशों से टूट गए भारत को छोड़कर, और भारत अकेला स्ट्रांगली इतनी मजबूती से खड़ा है रशिया के साथ में कि उसे फर्क ही नहीं पड़ रहा है कौन देश क्या उससे पीछा छुड़ा रहा है, नहीं छुड़ा रहा। अब ऐसे में ये चाहते हैं कि भारत भी इससे पीछे हट जाए। But as the war drags on, जैसे जैसे वॉर खिंचती जा रही है, balancing act could be interrupted as inactiveness, यानी कि आप, यानी इंडिया के लिए बोला जा रहा है कि आप बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन उसमें आपकी नॉन पैसिवनेस दिखाई दे रही है, यानी कि आप एक्टिव ही नहीं, उसमें इन्वॉल्व ही नहीं होना चाहते, अवॉइड करना चाहते हैं। अब यहां पे भारत जो है जी ट्वेंटी सम्मेलन को, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन को प्रेस करेगा, अपने देश से प्रेजेंट करेगा, and will be press to do more to show global leadership, और अपने आप में जैसा कि भारत एक ग्लोबल लीडरशिप में आगे बढ़ रहा है तो उसकी एक आवश्यकता है। क्या आवश्यकता है? हेल्प करने की, वॉर को एंड करने की, कि वॉर को एंड किया जाए। अब पूरे विश्व के अंदर एट प्रेजेंटली जिनकी एक्चुअल में पावर का वर्चस्व है वो दो कंट्रीज सामने आते हैं। पहला चाइना। चाइना जो है बहुत स्ट्रांगली चाहता है, क्या चाहता है कि किसी भी देश के यानी अमेरिका के विरुद्ध जो देश है उनमें जाके बहुत अच्छा रोल प्ले करे। अब जैसे अमेरिका और के अगेंस्ट में ईरान था और यूएई अमेरिका की ज्यादा सुनता नहीं है, तो इन दोनों देशों में रिलेशन अकेला करवा पाया तो केवल चाइना करवा पाया। और जैसे चाइना ने इस चीज को प्रेजेंट किया सात दिन की वार्तालाप के अंदर, ऑटोमेटिकली चाइना की पावर और ज्यादा बढ़ गई, चाइना की वैल्यू बहुत ज्यादा बढ़ गई। अब वो चाहते हैं कि जैसे आप स्ट्रॉन्गर पोजीशन पे, तो आप इसमें हस्तक्षेप कीजिए। द कॉन्फ्लिक्ट हैज हर्ट, कहता है ये जो आपस का विवाद है इसने नुकसान पहुंचाया, चोट पहुंचाई है, केवल यूरोप को ही नहीं बल्कि पूरे संसार को। और यहां पर जो लोगों की या देशों की ओपिनियन जो आ रही है या अलग-अलग देशों की ओपिनियन आ रही है, जो हॉस्टिलिटीज आ रही है, वो चाहते हैं शुड सीज, सीज यानी रुक जाना चाहिए जितना जल्दी हो सके। China and Brazil have sensed this urgency, China और ब्राजील ने भी प्रेजेंट किया कि ये एक आवश्यक है, and have hinted at playing a bigger role in brokering peace, यानी कि कोशिश की जा रही है कि ज्यादा से ज्यादा इसको रोका जाए। इंडिया को शर्म नहीं करनी चाहिए, ऐसा ये बोला जा रहा है कि शाय, शाय मतलब शर्माना, घबराना, कतराना, किसी चीज से पीछे हटना। इंडिया को शर्म नहीं करनी चाहिए। न्यू।
New Delhi has good ties with Moscow, यानी कि न्यू दिल्ली के बहुत अच्छे संबंध है रशिया के साथ में। ऐसे में ये जो लीडर हैं मिस एमिने, क्या चाहती हैं? विजिट का जो सजेशन है कि Kyiv is also looking to India to play bigger role in peace making. कहते हैं कि भारत से डिमांड की जा रही है कि बड़ा रोल प्ले करो, वाइटल रोल प्ले करो और इस चीज को रोको, लड़ाई को रुकवाओ। India's policy toward conflict is rooted in its strategic neutrality. Bharat की इसमें अभी तक की जो स्ट्रेटेजी है वो बिल्कुल न्यूट्रल है, इसमें कोई कंडीशन ही स्ट्रेट नहीं हो रही। But neutrality does not mean, कहता है कि मानते हैं तुम्हारी कंडीशन जो है न्यूट्रल है, ना तुम रशिया का सपोर्ट कर रहे हो ना यूक्रेन का, लेकिन that it should do nothing, लेकिन इससे फायदा कुछ नहीं होगा। Waiting for the conflict to run its course, इससे क्या होगा कि आप एक तरीके से इंतजार कर रहे हैं कि खुद में खत्म हो जाए तो ठीक, नहीं होता तो कोई दिक्कत नहीं। It should emphasise, Bharat को दबाव देना पड़ेगा बहुत ज्यादा, किसके लिए? With the victim raise the voice, जिस तरीके से बार-बार पीड़ित आवाज उठा रहे हैं, and interest for the global south and call for upholding international laws and sovereignty of the state. कहते हैं कि सभी नियमों को ध्यान में रखते हुए, सभी लोगों के देशों के हितों को ध्यान में रखते हुए भारत को इस कॉन्फ्लिक्ट को रुकवाना पड़ेगा। While at the same time pushing for a pragmatic and permanent solution to the conflict. अब कहता है कि भारत के कंधों पे जोर डाल दिया कि भारत को इस मुद्दे को मजबूती से स्ट्रांगली खत्म करवाना है और खत्म करवाने के साथ साथ भारत को इस तरीके से प्रेजेंट करना है कि ये मुद्दा आगे दोबारा ना उठे, परमानेंट सॉल्यूशन चाहिए। अब सबसे पहला पॉइंट ये है कि जिस भी देश के किसी दूसरे देश के साथ में बॉर्डर डिस्प्यूट्स होते हैं, जिस भी देश के दूसरे देश के साथ में बॉर्डर डिस्प्यूट्स होते हैं, टेरिटरी के डिस्प्यूट्स होते हैं, उस देश में कोई भी देश दूसरा देश, अन्य देश पहले देश की या दूसरे देश की मदद नहीं कर सकता, कोई भी देश मदद नहीं कर सकता। एग्जाम्पल देता हूं, भारत और पाकिस्तान के अंदर आपको याद होगा पीओके यानी जो पाकिस्तान ऑक्युपाइड कश्मीर है, है भारत का, दुनिया जानती है, लेकिन क्या भारत काफी ज्यादा मुद्दों के अंदर बार-बार अमेरिका इंटरनेशनल लॉज को बीच में घसीट के लाया, क्या आज तक सॉल्यूशन हुआ? नहीं हुआ। कितने सालों से विवाद चल रहा है। उसके बाद तो मेरे ख्याल से कई युद्ध भी लड़ लिए गए हमने, युद्ध भी काफी लड़े, लेकिन एक भी बार ऐसा नहीं हुआ, एक भी बार ऐसा नहीं हुआ कि उस मुद्दे को सुलझाया जा सके। खैर, एक की बात खत्म हो गई। दूसरी बात क्या, चीन और भारत का आपस का विवाद है भाई टेरिटरी का, क्या इसको कोई देश सुलझा पाया? नहीं सुलझा पाए। क्या ये देश विदेशों, क्या ये मुद्दा विदेशों के सामने है? नहीं है। क्यों? अब जो ऑलरेडी एक मुद्दा विदेशों के सामने है, विदेश इंटरप्रेट करके भी, इंटरप्ट करके भी आज तक जब कोई सॉल्यूशन नहीं दे पाए, तो अब चीन वाले मुद्दे को अगर लेके जाएँगे तो कौन सा सॉल्यूशन हो जाएगा?
अब यूक्रेन क्या चाहता है बच्चा? यूक्रेन चाहता है कि रशिया से आप बात करके इस विवाद को रोको। अब रशिया से अच्छे संबंध है, यूक्रेन से संबंध नहीं है। चलो एक बार को विवाद को रोकने के लिए बीच में पड़ भी जाएँ, क्या बड़ी बात है कि रशिया से भी संबंध खराब ना हो जाए, रशिया से भी संबंध खराब हो जाए, अमेरिका साथ देगा नहीं तो क्या होगा, भारत फिर से अधर में लटक जाएगा। इसीलिए एट प्रेजेंट इंडिया जो है इस सिचुएशन में बिल्कुल न्यूट्रल है। क्यों? क्योंकि भारत के पाकिस्तान और चीन के बॉर्डर वाले डिस्प्यूट पे आज तक किसी भी देश ने खड़े होकर के घंघोर निंदा ना तो चीन की करी है ना ही पाकिस्तान की करी। इवन जितने भी पावरफुल कंट्रीज हैं जैसे अमेरिका हो गया, ये तो पाकिस्तान को हथियार सपोर्ट करता था, दुनिया इसकी गवाह है। गूगल करके देखिएगा कि हथियार सपोर्ट किए जाते थे ताकि ये और ज्यादा बिगर अटैक करे इंडिया पर। ऐसी परिस्थिति में जब कहने को गलत इंडिया के साथ हो रहा है, आप गलत करने वाले का साथ दे रहे हो, तो आज अगर इंडिया शांत है तो वो सारे इतिहास के वो चिन्ह हैं, जले हुए निशान हैं जो ऑलरेडी दूसरे देशों ने भारत को दिए हैं। तो खैर यहाँ पर यह मुद्दा समाप्त होता है, ये आज का आर्टिकल समाप्त होता है। अब शुरू करते हैं क्वेश्चंस की तरफ। अब शुरू करते हैं क्वेश्चंस की तरफ। आज के कुछ क्वेश्चंस आपके सामने आते हैं। भाई सबसे पहले यहाँ पर ये बोल्ड वर्ड्स हैं, ये हालाँकि सारे ही एक सेम कलर लग रहे होंगे, तो मैं यहाँ पे आपके लिए अंडरलाइन कर देता हूँ। बच्चा ये चार वर्ड्स हैं, ये वर्ड रिप्लेसमेंट का टॉपिक है, वर्ड रिप्लेसमेंट का टॉपिक है। इन चार वर्ड्स में से कोई दो वर्ड ऐसे हैं जो आपस में यदि रिप्लेस कर देंगे तो सेंटेंस का meaning सही बन जाएगा, सेंटेंस का meaning सही बन जाएगा। अगर इन चार वर्ड्स को रिप्लेस, चारों नहीं होंगे, कोई दो होंगे, और कौन से दो होंगे वो आपको देखने हैं, वो आपको देखने हैं। चलिए अब इसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले पूरे सेंटेंस को देखना है। सेंटेंस को देखने के बाद सबसे पहली आवश्यकता है आप इसके मीन को देखिए, इसका अर्थ समझने का प्रयास कीजिए। अर्थ समझेंगे तो जाके इसके आंसर बन पाएँगे। मैं इनके meaning लिखवा रहा हूं, दो मिनट दीजिएगा। पहले क्वेश्चन रीड करने के लिए आपको दस सेकंड दिए गए।
चलिए शुरू करते हैं इस क्वेश्चन को। सबसे पहला वर्ड रिप्लेसमेंट में ये ए बी सी डी ये चार वर्ड हैं। इन चार में से कोई दो वर्ड आपस में स्थान को चेंज करेंगे और शब्द का यानी सेंटेंस का एग्जैक्ट meaning बनेगा, एग्जैक्ट meaning बनेगा। सबसे पहला पॉइंट है सेव। यहां पर सेव, हालांकि meaning इतना जरूरी नहीं है लेकिन पहला क्वेश्चन है इसलिए मैं आपको बता रहा हूं। सेव का अर्थ होता है किसी चीज को सुरक्षित करना, आरक्षित करना, बचाना, प्रोटेक्ट करना या भविष्य के लिए जोड़ना। काफी सारे meaning बनते हैं। बिहाइंड नेगेटिव इंटरेस्ट रेट, यानी कि नेगेटिव इंटरेस्ट रेट के पीछे is that this would induce, induce का अर्थ होता है बच्चा प्रेरित करना। This would induce people to spend, यानी कि अगर नेगेटिव इंटरेस्ट रेट होगा तो लोग खर्च करना पसंद करेंगे। जब उन्हें पता है कि जोड़कर ज्यादा आपको बेनिफिट नहीं हो रहा है तो आप क्या करेंगे, उसको खर्च करेंगे। रादर देन लॉजिक, लॉजिक तो आपको समझ में आता है किसी भी काम को करने का तरीका, and earn negative interest rate on bank deposit, कि वो जोड़ने से ज्यादा अच्छा लॉजिक किस चीज में लगाएंगे, जोड़ने से ज्यादा अच्छा लॉजिक लगाएंगे नेगेटिव इंटरेस्ट करने से अच्छा। ये अच्छा होगा ना कि ज्यादा से ज्यादा पैसे को यूटिलाइज करो, खर्च करो, ताकि और ज्यादा बेनिफिट्स कमाए जा सके, बेनिफिट्स कमाए जा सके। तो यहां पर पहला वर्ड आता है आपके पास में, क्या आता है कि आपको कोई भी दो वर्ड्स को चेंज करना है, कोई भी दो वर्ड्स को चेंज करेंगे तब जाकर आपके पास में सही उत्तर बनेगा, सब जाके सही उत्तर बनेगा। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या कहता है। सबसे पहला बेसिक सेव कोई वर्ड नहीं होता है बच्चा। सबसे पहला वर्ड होता है कि यहां पे जो वर्ड लिखा है ना basic save behind negative interest, यानी कि बेसिक सेव कोई वर्ड नहीं होता है। नेगेटिव इंटरेस्ट के पीछे कॉन्सेप्ट हो सकता है, रीजन हो सकता है, कॉज हो सकता है, या फिर हो सकता है बच्चा लॉजिक, कारण हो सकता है किसी चीज के पीछे, किसी चीज के पीछे कारण हो सकता है। यानी कि ऐसा कोई वर्ड है जो ऑप्शन में आपको यह दिखा रहा हो कि लॉजिक होगा, लॉजिक होगा ए ऑप्शन की जगह। तो चलिए आंसर देखते हैं, तो आपके सामने एक ही बार में सी ऑप्शन दिखता है। आप सेंटेंस को पढ़ते हैं तो बेसिक लॉजिक है। लॉजिक क्या है? नेगेटिव इंटरेस्ट रेट के पीछे कि आपको प्रेरित करना है कि आप सेव करने की जगह, अर्निंग पर ध्यान दीजिए। सेव करने की जगह नेगेटिव इंटरेस्ट को बैंकों में मत जमा कीजिए। Rather than save and earn, save and earn negative interest कि जोड़ो और बैंकों में रखो, नेगेटिव इंटरेस्ट कमाओ। तो ये एक तरीके से कंसेप्ट बनता है जिसके अंदर आपका आंसर सामने आएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है बच्चा, ऐसे ही क्वेश्चन नंबर टू, ये भी वर्ड रिप्लेसमेंट का क्वेश्चन है। इसमें हमने दो क्वेश्चन वर्ड रिप्लेसमेंट के, पाँच क्वेश्चन आपके स्पेलिंग टेस्ट के रखे हुए हैं। इसके अंदर भी हमारे पास कुछ वर्ड्स हैं, जैसे स्कैम हो गया, एलेग्ड हो गया, एलेग्ड के बाद में अगेंस्ट हो गया, प्रपोजल्स हो गए, प्रपोजल्स हो गए। तो देखते हैं क्या आंसर बनेगा इसका। यहां पर आपको फिर से वर्ड को रिप्लेस करना है। वर्ड को रिप्लेस करने के अंदर आपको चारों वर्ड्स का meaning पता होना अनिवार्य है, सेंटेंस का meaning ग्रास्प करना अनिवार्य है। यही चीज हम बार-बार आपको रीडिंग से समझाने का प्रयास कर रहे हैं कि क्या सही वर्ड यूज है या नहीं है। तो ग्रामर की बेसिक नॉलेज होना जरूरी है, ग्रामर की बेसिक नॉलेज होना जरूरी है। देखते हैं क्या वर्ड आएगा आपके सामने। देखिएगा, सबसे पहला वर्ड है आपके पास द एंटी करप्शन ब्यूरो। ये एसीबी का बच्चा शॉर्ट फॉर्म है, ये एसीबी का फुल फॉर्म है। सेवन प्रपोजल्स दिए गए, यानी सेवन एक एडजेक्टिव है, विशेषण है। विशेषण के बाद संज्ञा आना अनिवार्य है, संज्ञा आना अनिवार्य है, जबकि ये एलेग्ड यहां पे वर्ब होना चाहिए लेकिन नाउन के स्थान पर है, और अगेंस्ट एक प्रीपोजिशन है, यानी कि ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है जो ए को रिप्लेस करे, ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है जो ए को रिप्लेस करे। सेवन के बाद प्लूरल नाउन चाहिए, जबकि सेवन के बाद यहां ए और बी वाला ऑप्शन यदि देखते हो तो ए की जगह अगर बी आता है तो सेवन के बाद प्लूरल नाउन आना चाहिए, ये ऑप्शन गलत हो गया। बचते हैं ए की जगह सी आना चाहिए, तो ये भी गलत हो जाएगा क्योंकि सेवन एक संख्या है, सेवन एक डिटर्मिनर है, एडजेक्टिव है, इसके बाद में सदैव नाउन चाहिए और वो भी प्लूरल कॉमन नाउन चाहिए। तो ये दो पेयर तो चलो गलत ही हो गए, ये दो पेयर गलत हो गए। ए को डी से बदल सकते हैं क्या? ए को सी से भी नहीं बदल सकते, ए को डी से भी नहीं बदल सकते। चलो ये तीन पेयर गलत हो गए बच्चा, बचते हैं दो पेयर। जब हमने ऐसे एलिमिनेशन किया तो ग्रामर के इस लॉजिक को फोकस करने से आपके पास एटलीस्ट तीन ऑप्शन उड़ गए। अब बचते हैं दो ऑप्शन, या तो डी को सी से बदलेंगे या बी को किससे बदलेंगे, डी से बदलेंगे। चलो भाई देखते हैं।
देखते हैं, चलो ऑप्शन तो हमारे तीन कट गए, अब सवाल को ध्यान से पढ़ना है, ठीक है भाई। पहला क्वेश्चन हमने पढ़ा क्या है कि एसीबी यानी एंटी करप्शन जो ब्यूरो है, इसके पास सात प्रपोजल है। किस चीज के लिए? फाइल करनी है एफआईआर, फाइल करनी है एफआईआर। फाइलिंग यानी एक तरीके से कंप्लेन करनी है, कंप्लेन करनी है, कंप्लेन करनी है यानी फाइल करनी है, कंप्लेन करनी है, फाइल करनी है। अब फाइल करनी है, कहाँ करनी है, किसके विरुद्ध करनी है? सीनियर गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के लिए। सीनियर गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के लिए क्या करनी है? कंप्लेन करनी है। चलो जी, एक संज्ञा आपके सामने दी गई है, एक वर्ब दी गई है और वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट दिया गया है। वर्ब और ऑब्जेक्ट का पेयर बनाने के लिए सदैव आवश्यकता होती है बच्चा प्रीपोजिशन की, सदैव आवश्यकता होती है प्रीपोजिशन की। क्यों? क्योंकि भाई स्कैम तो संज्ञा हो गई। चलो जी, फाइलिंग एफआईआर, एफआईआर फाइल करनी है तो एफआईआर अपने आप में संज्ञा हो गई, इसका और स्कैम का आपस में कोई पेयर नहीं बन रहा। जब कोई पेयर नहीं बन रहा तो गड़बड़ी इसी में है, इसी में है। तो देखिए बी वाला ऑप्शन कोई है, ये रहा। अब बी को डी से रिप्लेस कर दीजिए। एफआईआर करनी है, फाइल करनी है, किसके विरोध में करनी है? अगेंस्ट करनी है। किसके अगेंस्ट करनी है? सीनियर गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के अगेंस्ट करनी है। क्यों? कनेक्शन मिले हैं उनके सम्मिलित होने के, किसमें? काफी करोड़ की इरिगेशन के स्कैम में। कहां पर? महाराष्ट्र में। And pending with principal secretary of the state water resource department. ठीक है जी, तो उम्मीद है ये आसानी से समझ में आ गया होगा। अगला पॉइंट है हमारे पास स्पेलिंग टेस्ट का। एक सेंटेंस लिखा हुआ है, पाँच स्पेलिंग है, पाँच नहीं है, चार स्पेलिंग है। पांचवा ऑप्शन है ऑल करेक्ट का, पांचवा ऑप्शन है ऑल करेक्ट का। इसमें दो चीजें नोटिस करनी है। कई बच्चों को लगता है, कई बच्चों को लगता है कि केवल स्पेलिंग फोकस करनी है, कई बच्चों को लगता है कि केवल स्पेलिंग फोकस करनी है, और असलियत में केवल स्पेलिंग तो फोकस नहीं करनी भाई, केवल स्पेलिंग फोकस नहीं करनी। तो अब आपको फोकस क्या करना है? फोकस ये करना है कि क्या कोई वर्ड का प्रयोग है, कहीं वो गलत तो नहीं है, क्या जो वर्ड का प्रयोग है वो गलत तो नहीं है। चलिए देखते हैं। पहला वर्ड आता है, पहला क्वेश्चन है इलेक्शन कमीशन बैन, बैन करता है। पहला वर्ड है यहाँ पे कमीशन, ठीक है, ध्यान से पढ़िएगा। पहला वर्ड है commission, ban followed complaints, ban करता है कंप्लेंट्स को।
अगेंस्ट, अगेंस्ट यानी विरोध में, Thakur for her offensive remark, offensive remark against 26/11 Mumbai terror attacks, martyr Hemant Karkare. यहां पे चार वर्ड है। मार्टियर कहते हैं बच्चा शहीद को, ऑफेंसिव कहते हैं किसी के लिए गलत बोलना, ऑफेंड करना, कंप्लेन कहते हैं शिकायत को, और कमीशन होता है संगठन बिठाना या एक तरीके से एक रिपोर्ट के लिए लोगों की एक जांच कमेटी बिठाना। अब आप देखेंगे कि कमीशन में यहां पर एक स्पेलिंग का मिस्टेक है। क्यों? क्योंकि यहां पर डबल एस का प्रयोग होता है। कमीशन, मिशन आपने वर्ड सुना होगा, mission, M I double S I O N. तो कमीशन जब आप पढ़ते हैं तो मिशन आएगा। तो सही जो वर्ड है यहां पे स्पेलिंग का एरर है। कंप्लेंट्स यहां पे नाउन है, अगर यहां पे एन हट जाता और कंप्लेन लिख देते हैं तो ये वर्ब हो जाता, फिर हम इसमें गलती निकालते हैं। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। एंथुसियाज्म इज, अब यहां पे एंथुसियाज्म जोश उत्साह होना चाहिए, इसका हिंदी अर्थ, चलो ठीक है। Enthusiasm is one of the key ingredient, यानी काफी आवश्यक आवश्यक चीज है फॉर अ लाइफ टाइम, पूरे जीवन के लिए, of successful living, of successful living. अब जब आप इन वर्ड्स को पढ़ते हैं तो लाइफ टाइम, लाइफ और टाइम कोई गलती नहीं है, छोड़ दिया। सक्सेस में डबल सी आता है, डबल एस आता है, सक्सेस के बाद फुल आ गया, ये भी ठीक है। इनग्रीडिएंट्स ये भी ठीक है। एंथुसियाज्म में स्पेलिंग जो शुरू होती है ना बच्चा, वो एंथु ई एन से होती है। एंथम वर्ड सुना, एंथम, एंथम, नेशनल एंथम, तो वो अलग स्पेलिंग में आता है, वो अलग स्पेलिंग में आता है। इसको हम एंथु में ई साइलेंट होता है, लो होता है, एंथुसियाज्म बोला जाता है, एंथुसियाज्म। ये स्पेलिंग मिस्टेक है बच्चा, इसको आंसर पिक करना है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या है? People spend their whole life, पूरा जीवन ड्रीमिंग, सपने देखने में बिता देते हैं, ऑफ बिकमिंग की बनना है, क्या बनना है? खुश होना है, जीवन जीना है पर्याप्त मात्रा में, और फुल ऑफ पैशन होना चाहिए कि भैया लाइफ ऐसी हो कि बस भरी हो पैशन से, पैशन से भरी हो। तो क्या स्पेलिंग मिस्टेक है, एक बार नजर मारते हैं, क्या स्पेलिंग मिस्टेक है? तो देखते हैं भाई, बिकमिंग ठीक है, बी कमिंग ठीक है, अबंडेंट, यहां कुछ गड़बड़ है, अबंडेंट क्योंकि ड्रीमिंग सही है, इसमें कोई गलती नहीं है, पैशन में कोई गलती नहीं है, तो सारे करेक्ट हो सकते हैं या ये, लेकिन अबंडेंट ये हो गया। डेंट का स्पेलिंग डेंटिस्ट भी होता है, लेकिन ये वाला डेंट आएगा अबंडेंट, तो सही में एक्चुअल में ये सही है सारे के सारे बच्चा, बाकी ऑप्शन सही है, केवल और केवल सी ऑप्शन में गड़बड़ी है। स्पेलिंग आपके सामने है, इस तरीके से पढ़िएगा। चौथा क्वेश्चन है, करेज गिव्स अस, करेज कहते हैं साहस को, courage gives us, courage gives us self control. Courage हमें क्या देता है? सेल्फ कंट्रोल देता है। To persist where others have failed, कि बटे रहे, बने रहे, डटे रहे। कहां पर? जब बाकी लोग फेल हो जाते हैं, जब बाकी लोग फेल हो जाते हैं। अब इसमें जो बच्चा अलग से पढ़ता है, जो बच्चा ऐसे ही पढ़ता है खड़े होकर के, सिर्फ रीडिंग करता है, तो सिर्फ रीडिंग में उस बच्चे को यहां पे कोई गड़बड़ नजर नहीं आएगी। सिर्फ रीडिंग में इस बच्चे को कोई गड़बड़ नजर नहीं आएगी। वो बच्चा क्या कर देगा? ऑल आर करेक्ट कर देगा, ऑल आर करेक्ट कर देगा। मैंने यहां पे बोला था आपको स्पेलिंग टेस्ट दो चीजों पर बेस्ड है। पहला ग्रामर पर, कि आपको रीड करना है और ये जज करना है कि उस वर्ड का प्रयोग या उस वर्ड की प्रेजेंस जो की गई है वो सही भी है या गलत है। और दूसरा आपका है ऑब्वियसली वोकैबुलरी पर, स्पेलिंग पर। वोकैब अगर स्ट्रांग है, स्पेलिंग आती है तो आप आंसर बना लेंगे, तो आसान है ना। तो अब आपकी स्पेलिंग पढ़ते हैं तो करेज की स्पेलिंग गलत नहीं है, परसिस्ट की गलत नहीं है, अदर की गलत नहीं है, फेल्ड की नहीं है। तो अब दो तरीके हैं, एक बच्चा जल्दीबाजी में ऑल करेक्ट कर देगा, एक बच्चा जल्दीबाजी में ऑल करेक्ट कर देगा, जबकि ये तो आंसर है ही नहीं बच्चा इसका, क्योंकि पेपर में अगर ये लिखोगे तो इसको तो वो गलत बना देगा। अब स्पेलिंग का यानी एरर नहीं है। अब पढ़ते हैं, करेज हम लोगों को, other gives us self control, बने रहने के लिए, वेयर, वेयर, वेयर के बाद यहां पे बच्चा पढ़िए लिखा है अदर। अगर केवल अदर लिखते हैं तो अदर कंसीडर होता है सिंगुलर, और आप आगे प्लूरल हेल्पिंग वर्ब लगा रहे हैं, प्लूरल हेल्पिंग वर्ब लगा रहे हैं तो यहां अदर की जगह बच्चा आना चाहिए अदर्स। प्लूरल हेल्पिंग वर्ब है तो हेल्पिंग वर्ब में तो परिवर्तन नहीं कर सकते। कहता है कि हम सबको ताकत देता है बने रहने की, जबकि बाकी फेल हो जाते हैं। बाकी में एक व्यक्ति नहीं है, बाकी में बहुत सारे व्यक्ति हैं, तो यहां पर इसे सब्जेक्ट की तरह पेश किया गया है, तो आप अदर्स कीजिए, others have failed, others have failed. Last question है आज की क्लास का बच्चा, आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन है। कहते हैं voluntary trade, both voluntary trade यानी अपनी मर्जी से जो व्यापार करते हैं, ठीक है, both within and between countries यानी कि देश के अंदर और देशों के साथ में। विद इन के बाद दूसरा वर्ड आता है हैपन्स, हैपन्स ओनली बिकॉज, सिर्फ इसलिए हो पाता है because both side, both side believe, believe यानी भरोसा करना, that they gain from it, और क्या सोचते हैं कि वो मुनाफा पाएंगे। अब पहले स्पेलिंग देखते हैं फिर देखेंगे। गेन में कोई स्पेलिंग मिस्टेक नहीं है, चलो जी, B E L I E V E ये भी ठीक है, विद इन कोई गलती नहीं है। हैपन की स्पेलिंग एक बार देखिएगा, हैपन की एक बार स्पेलिंग देखिएगा, आपको पता चल जाएगा क्या मिस्टेक है। हैपन की स्पेलिंग एक बार देखिएगा बच्चा, तो हैपन की स्पेलिंग जब देखेंगे तो हैपन में H A P P E N S आना चाहिए, ई एस आना चाहिए, यानी कि मिस्टेकन वाला हिस्सा आपके सामने है। तो इस प्रकार से हमारे सामने बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे। याद रखना अभी हमारी केवल बैंक की एडिटोरियल चल रही है बच्चा। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो बैंकिंग एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, सीरियस मोड में करना चाहते हैं, फालतू की बकवास नहीं चाहते कि टू द पॉइंट तैयारी करें। तो टू द पॉइंट तैयारी करनी है तो पावर माइंड की ऐप जुड़िए, डाउनलोड कीजिए, कोर्सेज को बाय कीजिए ताकि आप बने रहें और सीखते रहें ढेरों नई चीजें, और एग्जाम को क्रैक करना एक मजाक बन जाए आपके लिए बहुत आसानी से, बहुत आसानी से फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स में आंसर सॉल्व करने बताए जाएंगे, ये बात याद रखिएगा। ठीक है, आज के लिए इतना ही बच्चा, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में अपने टॉपिक के साथ में। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।